नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया पोस्ट में जो ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती निकली है उसके बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए दूंगा ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती के बारे में पूरी डिटेल। तो आप देख रहे हैं इस समय हम हैं सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पर मैं आपके लिए बताऊंगा कि ग्रामीण डाक सेवक में भर्ती होने के लिए आपको क्या-क्या करना अनिवार्य होगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आप अगर नीचे स्क्रॉल करके आएंगे लेटेस्ट जॉब में, तो आप देखेंगे यहाँ पे दोस्तों India post guards Rajasthan MP UK Haryana online form 2020। तो इस पर हम क्लिक करेंगे दोस्तों तो इस भर्ती की जो है वो पूरी डिटेल हमारे सामने खुल के सामने आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों शॉर्ट इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। India post are invited to online application form for the online Gramin Dak Sevak engagement in Rajasthan cycle second, Haryana, Madhya Pradesh, Uttarakhand state. ठीक है, तो ये राजस्थान में, हरियाणा में, मध्य प्रदेश में और उत्तराखंड, यानी कि चार स्टेट में ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती निकली हुई है। आगे है दोस्तों, those candidates are invited interested to the complete the all eligibility criteria can read the full notification and can apply online. ठीक है, तो अगर आप दोस्तों इसमें इंटरेस्टेड हैं, आप भर्ती होना चाहते हैं, तो आपके लिए जो रीड करना है फुल नोटिफिकेशन अप्लाई करने से पहले। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों इंडिया पोस्ट भारतीय डाक विभाग में ये भर्ती है, ग्रामीण डाक सेवक रिक्रूटमेंट 2020 ऑनलाइन फॉर्म। यहाँ पर आप देख रहे हैं हम हैं सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि सरकारी रिजल्ट पे जो भी भर्ती निकलती है वो फेक नहीं होती है, वो एकदम करेक्ट न्यूज़ होती है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दी हुई हैं, इसके बारे में मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ। इंपॉर्टेंट डेट्स हैं दोस्तों यहाँ पर राजस्थान साइकिल सेकंड में रजिस्ट्रेशन बिगिन हो चुके हैं आपके 22 जून 2020 से और 21 जुलाई 2020 तक आपकी लास्ट डेट है। ठीक है, मतलब आप 21 जुलाई तक इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों मध्य प्रदेश और हरियाणा और उत्तराखंड, इन तीनों स्टेट में 8 जून 2020 से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और 7 जुलाई 2020 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। मतलब अभी भी आपके पास में काफ़ी दिन बचे हुए हैं इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश साइकिल सेकंड। तो उत्तर प्रदेश साइकिल सेकंड में ये 23 मार्च से 15 मई तक था, तो ये टाइम निकल चुका है दोस्तों। यहाँ पे वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, तो यहाँ पर जो भर्ती है केवल राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड के लिए है, जिसकी डेट बची हुई है अभी। इसमें 22 जून से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और 7 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन चलेंगे। ठीक, और, और यहाँ पर जो है राजस्थान साइकिल का सेकंड का यहाँ पर 21 जुलाई तक आपके रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों पे एग्जाम फ़ी, आप किसी भी माध्यम से एग्ज़ाम फ़ी पेमेंट कर सकते हैं, चाहे आप कैश ई चालान कर दें, उसके बाद में net banking, credit card, debit card, किसी से भी आप, या फिर जो है आपका और कोई अगर आपके पास में तरीका है इनमें से जो यहाँ पे दिया हुआ है इसमें से, तो आप एग्जाम्स फ़ी पे कर सकते हैं। एप्लीकेशन जो फीस होगी आपकी दोस्तों वो जीरो होगी, मतलब किसी भी कास्ट के कैंडिडेट्स के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी होगी, ठीक है। वैकेंसीज डिटेल है दोस्तों। पोस्ट नेम होगा आपका जीडीएस, मतलब ग्रामीण डाक सेवक। एज लिमिट आपकी 18 से 40 साल होगी on start date of application, मतलब जैसे यहाँ पर दोस्तों 22 जून से आपकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुए हैं तो आपकी जो लास्ट डेट होगी वो 18 से 40 साल के बीच में होना अनिवार्य है। एलिजिबिलिटी है आपकी class tenth high school exam pass in any recognise board in India with mathematics and English as a subject, know the local language of applied state, मतलब आपके लिए टेंथ पास होना अनिवार्य होगा। आपके पास में टेंथ में मैथ और इंग्लिश होना ज़रूरी है और आपके पास में लोकल लैंग्वेज जहाँ पर आप अप्लाई कर रहे हैं उस स्टेट की आपको लोकल लैंग्वेज भी आनी ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों वैकेंसीज की डिटेल दी हुई है। वैकेंसीज हैं यहाँ पर राजस्थान साइकिल में जनरल की 1527 वैकेंसीज होंगी, ओबीसी की 348, ईडब्ल्यूएस की 278, एससी की 544, एसटी की 468 और पीएच की हैं दोस्तों यहाँ पे 97। टोटल राजस्थान साइकिल सेकंड में बत्तीस सौ बासठ पदों पर भर्ती है। उसके बाद मध्य प्रदेश में दोस्तों ये दी हुई है वैकेंसी यहाँ पर टोटल जनरल के लिए ग्यारह सौ उनतालीस हैं, ओबीसी के लिए दो सौ छियानवे, ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ बानवे, एससी के लिए चार सौ अट्ठाईस, एसटी के लिए पाँच सौ छियासठ, इसी तरह से टोटल वैकेंसीज हैं यहाँ पे अट्ठाईस सौ चौंतीस, ठीक है। उत्तराखंड, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के लिए जो वैकेंसीज की डिटेल है वो ये दी हुई है दोस्तों, आप इसको अच्छी तरह से पढ़ लें, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अगर आपको इसमें अप्लाई करना है तो आपको कुछ नहीं करना है, सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है, अप्लाई ऑनलाइन पे। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुलकर आ जाएगा जिसमें आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको क्लिक करके भी दिखा देता हूँ कि आपको कैसा फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। तो इस तरह से आप इंडिया पोस्ट की वेबसाइट पे आ जाएंगे और यहाँ पर आपको ये वाला जो फॉर्म है उसको फिलअप कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ नहीं है, अगर आपके लिए ये फॉर्म भरने में परेशानी आती है तो आप इस वीडियो में कमेंट करके बताएं कि सर फॉर्म कैसे भरा जाएगा, मैं आपके लिए पूरी जानकारी दे दूंगा, ठीक है। जैसे ही आपके 100 कमेंट से ऊपर मेरे पास हो जाएंगे इस वीडियो में, मैं आपके लिए ये फॉर्म फिलअप कैसे करना है वो बताऊंगा, ठीक है। पूरी वीडियो बनाकर आपके सामने रख दूंगा।
तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो, ग्रामीण डाक सेवक की जो भर्ती निकली है उसके बारे में मैंने आपको बताया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। एक चीज़ मैं आपको और बता देना चाहता हूँ, ये जो भर्ती थी दोस्तों मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, हरियाणा में ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती थी। ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं आपके। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो thank you for watching दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।